इस्राइल के खिलाब फिलिस्तिली प्रतिरोध देख वोकर इस्राइली बलो पर हावी हैं गाजा के हर कोने से हमास के लड़ाके आग बरसा रहे हैं इस्राइल के गाजा ओपरेशन को विफल करने के लिए प्रतिरोध खतरनाक से खतरनाक हत्यारों का इस्तमाल कर रहा है कोने से इस्राइल की मुश्किले बढ़ गई हैं बावजूद इसके इस्राइल का सैन्या उप्रेशन गाजा में जारी है आईडियफ जमीन और हवाई दोनों हमले कर लड़ाकों का सामना कर रहा है वहीं गाजा की हिफाजत में लड़ रहे हमास लड़ाके छिपकर गोरिल्ला सैन्या का युद्ध लड़ रहे हैं जहाँ वे इसराइली बनों पर कहर बनकर तूट रहे हैं को अगत जरिवार को प्रतीरोट के लड़ाके इसराइली बनों के खिलाब भेंकर संघर्ष में दिखाई दिये जहां लड़ाकों ने तोब खाने और हवाई हमलों की याड में उत्तर की और नुसीरत शिविर में घुसने की कोशिच की थी हमास अंदूलन की मिलिटरी विंग अलकसम ब्रिगेड एक इस्राइली इंजिनिरिंग यूनिट में पहले से तयार बारूदी सुरंग में विस्पोट करने में कामयाब रहा अलकसम लड़ाकों ने फाइटर जेट्स के जरीए अल्यासीन 105 शेल के साथ एक इसराइली मरकवा टैंक चार को भी निशाना बनाया साथी रफा में अल आवदा के पास टैंक के चारो और एक पैदल सेना बल के साथ संगर्श किया अल जायतून पडोस के पूर्व में दक्षडी पूर्व गाजा शेहर में अलकसम ने टैंडेम एंटी टैंक शेल और एक आईडी के साथ दो इसराइली डी-9 बुल्डोजरों को निशाना बनाया अलकसम ब्रिगेड और शहीद अबू अली मुस्तफा ब्रिगेड के लड़ाके मद्य गाजा में नुसीरत रिफ्यूजी कैम्प के उपर S.A.7 मिसाइल के साथ एक अपाचो हेलिकॉप्टर को निशाना बनाने में सफल रहे वह फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद की मिलिटरी विंग अलकस ब्रिगेड ने दावा किया कि उसके लड़ाकों ने इसराइली नरसंगहार के खिलाफ रॉकेट बैराज के साथ गाजा में कबजे वाले फिलिस्तीनी शहरों और इसराइली बस्तियों को निशाना बनाया ब्रिगेड ने रफा शहर के दक्षिर में याबना कैम्प के मद्य में अलधुदा मस्जिद के पास एक और पी जिशेल के साथ एक मर्कवा चार टैंक को बी निशाना बनाया साथी अलकुत्स लड़ाकों ने आरपीजी शेल के साथ एक इजरायली सेनेवाहनों को निशाना बनाने का भी दावा किया इससे रफा शहर के पश्चिम में सावधी पडोस में तयाबा मस्जित के पास बिल्डिंग में आग लगने से विखाक हो गई साथी में भी अलकुत्स लड़ाकों ने मशीन गन और टीबीजी एंटी फोर्टिफिकेशन शेल के साथ एक घर में मजबूत इसरायली सेना को निशाना बनाया जिससे आईडियफ को भारी नुकसान जहिलना पड़ा लड़ाकों ने विस्फोटा कुप करणों के साथ एक डी नाइन सेने बुल्डोजर को भी नश्ट किया रफा के पश्चिम में साओधी पडोस में सेयुद बैराश्ट की एजनसी के क्लीनिक के पास एक इसरायली सेने वाहन को टेंडम शेल से शिकार बनाया ब्रिगेड ने रॉकेट बैराश को साथ रायम सेने अड़े को निशाना बनाने के दावे की पुष्टी करते हुए एक वीडियो भी रिलीस किया जिसमें लड़ाकों ने रॉकेट से इसरायली खेमे में जबरदस्त खलवली मचाए लंबी दूरी के इन रॉकेट से इसरायल को काफी नुकसान का अंदिशा जताया गया है इसके लावा अलकसा शहीद ब्रिगेड ने मशीन गनों के साथ पूरवी दीर अलबलाह में इसरायली सेना के साथ हिंसक छड़ब की ब्रिगेड ने कई भारी कैलिबर मोटरार गोले से पूरवी अल ब्यूरीज में आईडियफ पर हमला बोला इसका एक फूटेज भी जारी किया इसमें प्रतिरोथ के लड़ाके गोले दाक्ते दिखाई दिये दावा है कि इससे इसरायल के गाजा में चलाय जा रहे ऑपरेशन्स को बड़ा धक्का लगा है इसरायली बलों की मुश्किले बढ़ गई है जिस तरह लड़ाके इसरायल के किलाव आधुने को और खतरनाक गोलों का इस्तमाल कर रहे हैं इससे इसरायली बल उबर नहीं पा रहे है वही अलमुजाहिदीन ब्रिगेड ने गाजा के मर्द में आईडियेफ का सामना करते हुए कई इसरायली सेन ने वाहनों को तबाह करने का दावा किया इस बीज दावा है कि इसरायली बंदियों की सुरक्षा कर रहे प्रतिरोत सेनानियों की नुसरात शिविर पर हमला करने वाले इसरायली सेना के साथ जड़प हुई जिसमें यमम यूनिट के एक आडियेफ चवान की मौत हुई ज थे आडियेए झावान की थे प्लाव मौत हो तरुटर हम यूली दावार के पर dud Myanmar? कि भाहल क选 बंदियों की मौत है